Sports Launchpad देख रहे हैं आप, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। और आज मैं आपको बताने वाला हूं Trigger Movement कितना ज़रूरी हो गया है आजकल की क्रिकेट में। टी ट्वेंटी जब से आया है उसके बाद से Trigger Movement बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। अब होता क्या है Trigger Movement? Trigger Movement का मतलब जब बेसिकली जब आप बॉलर को फेस कर रहे हैं तो आपके पास दो तरीके बल्लेबाजी करने की, या तो फिर आप बिल्कुल वेट करें बॉल का पिच होने का, उसके बाद अपने आप फ्रंट फुट को लेके जाएं। लेकिन Trigger Movement आज के ज़माने में before the bowler has ball the delivery, जब अपनी क्रीज में है उसका हाथ यहाँ पर है, तो बेसिकली आपका फुट या तो पीछे गया या आगे आया, दैट मीन्स फॉरवर्ड प्रेस या बैक फुट प्रेस। इससे क्या होता है, आपकी जो बॉडी है जो पहले से इनएक्टिव मोड में है, जब आप जब आप बैटिंग यू नो स्टैंड ले रहे हैं, ये एक्टिव मोड में जाती है, तो आपके मूवमेंट और ज़्यादा शार्प हो जाते हैं। Then you can cut, pull, कहीं भी आप डिसाइड कर सकते हैं आपको कहाँ मारना है। To make it in a active mode, trigger movement is utmost important. Try करिए।